Good morning student, welcome to our YouTube channel ERP K classes Patna. आज हम लोग पढ़ेंगे संस्कृत का जो चैप्टर टू है, संस्कृत का जो क्लास टेंथ क्लास टेंथ देखिए कक्षा टेंथ संस्कृत पीयूष पियूषम द्वितीय भाग पाटलिपुत्र वैभवम। इससे क्वेश्चन न पूछे ऐसा हो ही नहीं सकता। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे आएगा ही आएगा। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव एक क्वेश्चन फिक्स रहता है इस चैप्टर से। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आप लोग के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए भी। अच्छे से एक बार दो बार देख लीजिए, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करवा दे रहे हैं, ठीक है। चलती है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि एशिया, एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन सा है? बताइए एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन सा है? अजय सेतु, विनय सेतु, बताइए गांधी सेतु और जवाहर सेतु। तो एशिया महादेश का कौन सा था उसमें जो हम लोग पढ़े थे उस चैप्टर में, तो उसमें क्या है? गांधी सेतु, जो क्या है पटना में है। कहाँ है? पटना में है। आपका राइट आंसर गांधी सेतु हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, यूनान का राजदूत कौन था? मेगास्थनीज, हेनसोंग, इत सिंह, इनमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मेगा यूनान का राजदूत कौन था? मेगास्थनीज था। एक बार आप लोग अच्छे से देखिएगा इसको, एक बार दो बार अच्छे से देख लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन, पाटलिपुत्रा किस राज्य की राजधानी है? पाटलिपुत्रा किस राज्य की राजधानी है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो आंसर हो जाएगा बिहार। चौथा क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं कि महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? तो महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? चल के चार ऑप्शन दिया हुआ है, गया, आ, बक्सर, पटना, आरा। राइट आंसर आपका पटना में हो जाएगा, पटना जंक्शन के पास में है। पाँचवा नंबर देखिएगा, नगर पालिका देवी कौन है? नगर पालिका देवी कौन है? दुर्गा देवी, सरस्वती, पटन देवी, शीतला माता। आप लोग सुन नाम भी जाने होंगे, पटन देवी जो पटना सिटी के आसपास में है। छठा नंबर क्वेश्चन, कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? कौमुदी महोत्सव, कौमुदी महोत्सव जो है कि कहाँ मनाया जाता था? वैशाली में, गया में, पाटलिपुत्र में, मुजफ्फरनगर में। तो पाटलिपुत्र में मनाया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सात नंबर क्वेश्चन, किसके शासनकाल में, किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र की शोभा और रक्षा की व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी? क्या थी? अति उत्कृष्ट थी। पहला ऑप्शन में देखिएगा अशोक, दूसरा ऑप्शन में देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य, तीसरा ऑप्शन में देखिएगा, तीसरा ऑप्शन में बुद्ध, चौथा ऑप्शन में समुद्रगुप्त। तो आंसर आपका चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन, पाटलिपुत्र का नामांतरण, नामांतर क्या है? हरिहरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर। जो था नाम पहले पाटलिपुत्र का पहले नाम था क्या था? कुसुमपुर। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कुट-, कुटी निमता के रचनाकार कौन है? समुद्रगुप्त, दामोदर गुप्त, चंद्रगुप्त गुप्त, मेगास्थनीज। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दामोदर गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दस नंबर क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य किस वंश के शासक थे? मौर्य वंश, मुगल वंश, परमार वंश, कोई इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त जो मौर्य थे वो मौर्य वंश के शासक थे। नाम से ही चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश के शासक थे। सिखों के दसवें गुरु कौन थे? आप लोगों को तो पता है सिखों के दसवें गुरु कौन थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। गुरु गोविंद सिंह, अर्जुन देव, परमावंश, गुरु नानक। तो गुरु गोविंद सिंह जो जिनका जन्म पटना में ही हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाटलिपुत्र का बुद्ध में, बुद्ध काल में के नाम क्या था? पाटलिपुत्रा का जो था कि बुद्ध काल में इनका नाम क्या था? तो इनका ऑप्शन देखते हैं, पटना, पाटलग्राम, पाटलीग्राम, पुष्प, पुष्पपुर। तो राइट आंसर आपका होगा पाटलीग्राम था, बुद्ध के समय पाटलीग्राम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पटना किस नदी से, मैंने बोलता है क्वेश्चन, ये पटना किस दिशा में गंगा नदी पर, पटना के किस दिशा में गंगा नदी प्रवाह करता है? दक्षिण, पूर्व, उत्तर, पश्चिम। तब उत्तर दिशा में प्रवाह करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस काल में, किस काल में पटना का नाम पाटलिग्राम था? अभी अभी पता चला कि बुद्ध के समय जो था, बुद्ध के समय, बुद्ध के समय इनका नाम क्या था? पाटलिग्राम था। क्या नाम था? पाटलिग्राम था। याद रखिएगा आप लोग। तो राइट आंसर आपका ए नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोलघर कहाँ अवस्थित है? गोलघर कहाँ अवस्थित है? आप तो आप लोगों को पता है गोलघर कहाँ अवस्थित है। तो गोलघर जो है पटना में, गया में, नवादा में, बक्सर में। राइट आंसर आपका हो जाएगा पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र का इतिहास कितना वर्ष पुराना है? पाटलिपुत्र का इतिहास पच्चीस सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, एक हज़ार, पच्चीस सौ वर्ष पुराना है पाटलिपुत्र का इतिहास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस काल में पटना का नाम, किस काल में पटना का नाम प्रसिद्ध हुआ? किस काल में पटना नाम प्रसिद्ध हुआ? प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। मध्यकाल में पटना, मध्यकाल में आपका नाम पटना प्रसिद्ध हुआ था। पाटलिग्राम था, कुसुमपुर था, पुष्पपुर था, बहुत सारा नाम इसका दिया गया था। अब आता है गांधी सेतु पुल कहाँ स्थित है? गांधी सेतु पुल कहाँ पर स्थित है? सासाराम, पहाड़पुर, आरा, पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र में ही, पटना में ही है। पाटलिपुत्र पटना में ही गांधी सेतु पुल है। पटना किस शब्द की उत्पत्ति से हुआ है? देखिएगा, पतनाथ, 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 पतनाथ। तो राइट आंसर आपका होगा पतनाथ के शब्द से उत्पत्ति हुई पटना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाटलिपुत्रा में किस महापुरुष की जन्म स्थली है? गुरु नानक, महावीर, गुरु गोविंद सिंह। आपको बोले थे कि सिख के दसवें गुरु कौन है? सिख के दसवें गुरु, सिख के दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह। इन्हीं का जन्म पटना में हुआ था। हम आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो जल्दी अपलोड किया जाएगा। आप लोग अच्छे से पढ़िए। बोर्ड एग्जाम में नज़दीक में है, आप लोग को हो गया अब क्या नवंबर अक्टूबर हो गया और फरवरी में आप लोग को एग्जाम होने वाली है। मे बी चौदह या पंद्रह फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी। अक्टूबर पूरा ख़त्म हो जाएगा, दस छठ दीपावली उपावली मनाते मनाते नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, जनवरी तीन मंथ आपके पास है। जितना हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहे उतना बस कर लीजिए, इससे ज़्यादा एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। जो भी डाउट हो, जो भी चैप्टर से डाउट हो, आप लोग कमेंट में मैसेज कर दीजिएगा, सर इस इस चीज़ पे वीडियो बना दीजिए, हम बना देंगे। Thank you all of you.